सोने की चूरिया कहा जाने वाले है देश आस्थाव मिस्वास से परिपून है जिसकी महानता और काकत से दुनिया पहले भी डरती थी और आज भी डरती है ये सबसे अलग है क्योंकि इसकी बात ही अलग है ये है भारत इंड़ाग्ड आस्थावड़ादी आस्थावड़ादी डरत आस्थावड़ादी बात हैं तो बात जाज़ादी इसकी परिपड़ादी और रत परारस जिसे आप वारारसी के नाम से जानते हैं महादेव के भक्तों को सरते पर गुरूर है परारस का प्रेम भी पुरी दुनिया में मशुरूर है लोगों का मानना है जीवन की सुधा आत्तात्म के रस्मे स्वयमी भगवान से बना रस्मे है भारत एक विवित धर्म वाला देश है जहां पर हर तरह के विक्ती अलग अलग धार में प्रताएं और विश्वास के चरिये अपने धर्म को निभाते हैं यहां मंदिर भी हैं मच्चित भी हैं गुरुद्वारे भी हैं वो मानते हैं कि उनके जीवन का एक अर्थ और उद्देश देते हैं धर्म यहां पर धर मुसरिफ मानिताओं तक सीबित नहीं हैं बलकि इनमें नेतिक्ता, रिवाज, संसकार, जीवन दर्शन के अलावा और भी बहुत कुछ है आज के सम्में में भारत विविध धर्मों का पालन करता है आज के सम्में में भी बहुत कुछ है कर राहते हैं ओ। कर दो कर दो विभिन प्रकार के भोजन के साथ ही साथ यहां विशाल काई जंगल भी मौजूद है और उन विशायकाल जंगल में विभिन प्रकार के जानवर भी आलाकि यहां के लोग घर में जानवर पालना भी पुसंद करते हैं लेकिन जंगलों में भी आपको इनकी विशाल संख्या दिखाई पड़ेगी जेने हस्ता खेलता देख आपका मन भी प्रफलित हो उठेगा यह जानवर है ही इतने सुने रहें भारत देश अपनी संस्क्रती यह हमसल्सकार के लिए जाना जाता रहा है जिसके लिए भे मशुखूर है भारत देश इश्व का सबसे बड़ा लोगतांति देश भी है यहां के हर छेत में हर अलग अलग छेतरों में पसे हुए लोगों में देश के पती एक एकता है वक्त आने पर यह सब एक हो जाते हैं यहां पर कई ऐसे महान वीरों ने भी जन में लिया हैं जिनोंने देश के आनबान शान को बनाए रख़ा हैं कुश्महान पुरुष तो यहां पर हुए ही हैं साथी साथ कुश्महान महिलाएं भी जिनोंने अपने देश का शर कर्व से उचा किया है ऐसे मेरे भारत देश को सत सत नमन करिंध सुन aż इस द्मटान जिनोंन शेंग झाइव कि शलिख याक और बसित करहर lar और दो, कि अhथ हम्युआ कि अार दूतारे चाएक अ चुझा। किlerी आविमा से लिक्ट